Hi guys, welcome back to
तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Techno champion YouTube channel में। दोस्तों मैंने काफ़ी दिन से जो है रेगुलर वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था क्योंकि दोस्तों चैनल पे कुछ प्रॉब्लम्स आ गए थे, इसलिए मैंने जो है वीडियो डालना बंद कर दिया था। लेकिन दोस्तों अब मैं जो है रेगुलर वीडियो अपलोड करूंगा, तो जैसे ही आप पहले सपोर्ट कर रहे थे वैसे ही सपोर्ट आप करते रहना, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो के टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि अगर आपके मोबाइल से कोई भी फोटो वीडियो आपने Delete कर दिया है, वो चाहे 1 महीने पहले 2 महीने पहले आपने फोटो वीडियो को Delete कर दिया है और आप उसको आप जो है Recover करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो ट्रिक बताने वाला हूं ये ट्रिक 100% वर्क करता है और अगर आप इस ट्रिक को सही से यूज करते हो तो आप अपने मोबाइल के पुराने Delete हुए फोटो और वीडियो को वापस ला सकते हैं। देखिए दोस्तों, मुझे काफी सारे लोग कॉमेंट कर रहे थे, बहुत सारे लोग कॉल करके पूछ रहे थे कि भाई कोई ऐसा ट्रिक बता दो जिससे हम अपने फोन के Delete हुए फोटो और वीडियो को वापस ला सकें, जो 100% वर्किंग ट्रिक हो वही ट्रिक बताना। तो दोस्तों मैंने आज जो है आपके लिए ये वीडियो बनाया है। तो अगर आपके फोन से कोई इंपॉर्टेंट फोटो या वीडियो Delete हो चुका है तो आप इस वीडियो को पूरा देखना, ये वीडियो स्पेशली आपके लिए बन रहा है। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस लाइक के बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिल रहा है इसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ इस घंटे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर देना, ठीक है। इतना काम करने के बाद नीचे आना है और नीचे आकर आपको एक कमेंट करना है। कमेंट में आपको बताना है कि आपको जो है ये ट्रिक कैसा लगा, आपके फोन में ये ट्रिक वर्क किया या फिर नहीं, आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल के Delete हुए फोटोज और वीडियोज को वापस ला सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने फोन के अंदर मात्र 2 MB का एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर आप इस ऐप को डाउनलोड करके सही तरीके से यूज करते हैं ना तो 100% आपके फोन के तमाम Delete हुए फोटोज और वीडियोज जो है वापस हो जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस ऐप को कैसे डाउनलोड करना होगा ये मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा, आखिर में बताऊंगा। पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि कैसे आप इस ऐप को यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखना क्योंकि इस ऐप को आपको डाउनलोड भी करना है अगर आप अपने फोन के Delete हुए फोटोज और वीडियोज को वापस लाना चाहते हैं। तो यहां पर देख सकते हैं मैंने इस ऐप को पहले से डाउनलोड करके रखा है। यहां पर आप देख सकते हैं, मैं इसको ओपन कर लेता हूं। दोस्तों जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करेंगे ना तो कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहां पर आपको लिखा हुआ दिखेगा start basic photo scan, simply आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो ऐप है ना आपके फोन के जितने भी फाइल्स वगैरह हैं इसको ये जो है स्कैन करेगा। जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं ये स्कैन कर रहा है। तो यहां पर कम से कम जो है 5 मिनट तक आपको वेट करना है।
अभी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे जो फाइल्स वगैरह हैं जो भी मैंने डिलीट किया था वो सब के सब यहाँ पर आ चुका है, लेकिन अभी भी ये जो है स्कैनिंग यहाँ पर हो रहा है। तो यहाँ पर आपको वेट करना है, जब तक ये स्कैनिंग यहाँ पर कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। जितने भी फोटोज आपने डिलीट किया, जितने भी वीडियोज आपने डिलीट किया ना, सब के सब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। बस आपको यहाँ पर करना क्या है, थोड़ा सा मेहनत करना होगा, क्योंकि जो भी फोटोज आपने डिलीट किया है, जिस फोटो को आप Recover करना चाहते हैं उस फोटो को यहाँ पर आपको फाइंड करना पड़ेगा, यानी कि ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे फोटोज है जो मैंने फालतू के जितने भी फोटोज है ना वो सबको मैंने यहाँ पर जो डिलीट कर दिया था, तो वो सबके सब यहाँ पर आ चुका है। अब दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे फोटोज है, तो इनमें से मैं किसी एक फोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसको मैं जो गैलरी में वापस लाकर आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से देखना, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फोटो है, मैं इसको यहाँ पर जो है वापस से गैलरी में शो करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर आपको सिंपली कुछ इस तरीके से सेलेक्ट करना है फोटो को। उसके बाद यहाँ पर आपको 3 लाइन के ऊपर क्लिक करना है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो उसके बाद सेकंड ऑप्शन आपको मिलेगा सेव this file locally, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको किसी भी एक फोल्डर को चूज कर लेना है, जिस फोल्डर के अंदर आप ये जो फोटो आपने डिलीट किया था उसको शो करना चाहते हैं, सेव करना चाहते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर मैं जो है डाउनलोड वाला फोल्डर यहाँ पर चूज कर लेता हूँ, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे आप इसको चूज करेंगे ना तो उसके बाद ओके कर देंगे। उसके बाद आपका जो फोटो होगा वो यहाँ पर डाउनलोड वाले फोल्डर के अंदर सेव हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने जितने भी फोटोज है, जितने भी फोटोज आपने डिलीट किया और उसको आप दोबारा जो गैलरी के अंदर सेव करना चाहते हैं, Recover करना चाहते हैं, तो इस तरीके से आप यहाँ पर जो सेव कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए मैं आपको दिखा देता हूं कि ये जो फोटो मैंने सेव किया है ये मेरे गैलरी के अंदर, मेरे फाइल मैनेजर के अंदर सेव हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फाइल मैनेजर को ओपन कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं फोन स्टोरेज को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो फोटो है वो मेरा सक्सेसफुली सेव हो चुका है, Recover हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने डिलीट हुए तमाम फोटो वीडियो को वापस ला सकते हैं। बहुत ही कमाल का ये ऐप है। इस ऐप को अगर आप यूज करते हैं ना तो आप अपने तमाम डिलीट हुए फोटो वीडियो को वापस ला सकते हैं। तो अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से आप इस ऐप को डाउनलोड करेंगे। दोस्तों इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। उसके बाद यहां पर आपको गूगल पर सर्च करना है www. जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको लिखना है mmnews24.com। यहां पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो जैसे आप ये सर्च करेंगे तो उसके बाद ना आपके सामने कुछ इस तरीके से एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पर ये ओपन हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला पोस्ट आपको देखने को मिल रहा है, मोबाइल से डिलीट हुए फोटो को कैसे वापस लाएं। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे आएंगे ना, यहाँ पर आपको कुछ पढ़ने को दिया जाएगा, इस एप्लीकेशन से रिलेटेड जो कुछ भी बातें हैं वो सब कुछ आपको यहाँ पर पढ़ने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे आपको इंस्टॉल का बटन मिलेगा, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो ऐप है आपके फोन में डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों वैसे तो ये ऐप मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा है, तो अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Good bye, take care and bye bye.